नमस्कार स्वागत अभिनंदर दूर दशन उत्तिराखन देखने वाले सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदर आपके साथ मैं हूँ संध्या सेम्वाल और मैं हूँ आपके साथ विश्वबंधु पांड दर्शकों आज है 14 फरवरी यानी चुनाव का दिन और प्रयोक कर्द जनता अपने अर्मानों की अपनी खुशियों की सरकार का निर्माड करेगी उत्तराखंड के लोगों के लिए आज का दिन बेहत खासे वे किस तहा से अपने मद्दान का सही सरकार का निर्माड करते हैं। उनमें कितना उत्सा है आईए देखते हैं तो दर्शकों अभी हम मौजूद है डोईवाला विदान सबाश शेत्र में और यहाँ पर लोगों की अच्छी खासी भीर नजर आ रही है लग रहा है कि सुबह सुबह का टाइम है लेकिन लोग अपना सारा काम छोड़कर सबसे पहले वोट देने आये हैं लग रहा है कि लोग जागरूख हैं तो चलिए कुछ लोगों से बात करते हैं और देखते हैं क्या-क्या मुद्दे होने वाले हैं उनके आज क्या कहना चाहेंगे क्या कुछ मुद्दे हैं अज तो जहां पूरुशों की भागिदारी है, वहीं महिलाएं भी कम नहीं हैं, महिलाएं भी लाइन में लगी हैं, सुबह सुबह अपना काम धाम सब छोड़ के पहले वोट देने आई हैं, तो चलिए उनसे जानते हैं कि एक महिला होकर, एक महिला वोटर होकर उनके क्या होने वाले हैं आप हमारे हैं महिला शिक्षा महिला रोजगार और महिलाओं की शुरक्षा यह मुद्ध है इसके लिए जरकार को बहुत कदम उठाने जी जिसके लिए जो नई सरकार बनीगे इसके लिए हमें शुपकाम नहीं देलें किन-किन समझ्याओं पर वोड़ देंगे आज महिलाओं सभी अपने अपने जैसे भाजपा कोंगेर्स इन सभी को बोड़ देने वाले हैं और अपने अनुसार जिनको जो भी जिनोंने अपने मतलक पिछली उसमें 5-6 सालों में जिनोंने अच्छे वर्क किया हैं उनके अपने अकोर्डिंग उसके हिसाब से बोड़ तो बुजर्ग माता जी भी अभी हमारे साथ हैं जो अभी अभी वोट देकर आये हैं और उनका भी कहना है कि नहीं हम जागरूख हैं उम्र बड़ी हुई तो क्या हुआ अपनी जिम्मेदारी हम निभाएंगे जरूर जी मितले महेंगाई कम हो और मतलब रोजगार अच्छ कर दर्शकों अभी हमने बाद थी डोईवाला विदानसभा शेत्र के मत दाताओं के लिए वो तो जागरूख है अपने वोट को ले कर तो चलिए अब आपको लेकर चलते हैं धर्मपूर विदानसभा शेत्र की ओर इस वक्त हम धरंपुर विधानसवार शेत्र के एक पोलिंग बूत पर हैं और यहां पर हमाई साथ में एक युवा मद्दाता हमारे साथ में है रागनी एक opportunity हमारे पास सबके परस कि आप एक vote ही है एक माध्यम आम नागरिक का कि आप जिससे एक उम्मीद लगा सकते हैं कि आने वारी सरकार हमारे उत्राखन के विकास के विए कितने और कदम उठा सकती है तो उसी उम्मीद के साथ मैं भी यहां पर आई हूँ सिक्षा एक मुद्दा है मेरा कि पहाड में हमारे सिक्षा का जो उस्तर है उसको इंपूफ किया जाए जैसे हमारे प्लेंस में जो सिक्षा है है उसका compatibility हो पाए वहां पे भी सरकारी स्कूल है पहाडों में उनका दूसरा जो साफ सफा ही है उत्राखन में सड़कों का जो न सिक्षा जाए बेस पर मैंने डिसाइड गया कि मैं किसे वोट दूंगे और वोट देने के बाद मेरे अपने कुछ सोच है कि जो सरकार ऐसा करे वैसा करे तो उनको मैं वोट दूए तो इस तरह के कुछ विचार थे यहां पर गलफ दिये गए हैं और जो मास नहीं पहना उन करता रहे हैं दुनिया में इसका नाम हो हम इसलिए वोट करते हैं तो अपनी ममा को बनाने में अपना कुछ इंपुछ दिया है हम कल को यह बोलेंगे सरकार ने यह नहीं किया तो वी आरों सो एकुली रिस्पॉंसिबल बिकॉस वी हाव सिलेक्टिट गवर्मेंट इस वक्त हम मौजूद हैं धरंपुर विधानसभा शेत्र के पोलिंग पूर और यहां पर हमाई साथ में सेक्टर पुलिस अधिकारी हमा आपके चैनल के मांदन से बताना चाहूंगा कि सभी लोग अपने मत का परियोग करें और सुरक्षा की बात है तो जब से चुनाव परकिरिया शुरू होती है और चुनाव परकिरिया खतम होने तक पुलिस अपनी चाफ चोबन में विष्था रखती है अधिकारी चुनाव सुरक्षा व्यवस्ता की हम बात करें स्थानिय पुलिस के साथ में यहां पर क्या डेप्लाइमेंट सेंटर पुलिस बलका यहां पर किया गया है हा जहां जहां पर अगर समयंदन सील पॉलिंग घूत है हमारे उसके टन्सीलता को देखते विए और provided अगर पुई ऐसा छेतर है जहां पर कोई संपर्दाइक मामला पहले हुआ है उसके अकोर्डिंग जो है हमारे यहां पर पर कोडिया गया से यहां पे जो COVID नियमों का जो पालन है उसमें आप क्या सोचते हैं कि पोलिस अपनी भागिदारी तो खेर निभाई रही है इसके साथ में जनता को जागरूप भी किया जा रहा है घां जबिल्कुल जन्ताको जांगरुक किया रहा है औ Ihnen बता है जा रहा है कि आप मद्दान परयोक करते समयं, मद्दान का यूज कुरते समय आप कैसे रहेंगे, कैसे आप को जाना है, अंदर जाना है, लाइन में कैसे ख़ड़े होना है आप देख भी सकते हैं आप पर्टेक पोलिंग बूर्ट पर जो मद्दादा के लिए सर्किल बनाए गए हैं घेरे बनाए गए हैं उनमें वो खड़े हैं और अपनी बारीकांच जा कर रहे हैं क्या सोच कर आज आप निकले हैं सोच तो यह है कि गवर्मेंट जो मतलब विकास कारे कर रही है कि डवलप्मेंट होना चाहिए रोड ट्रांसपोर्ट हो गया आप देखी रहे हैं और कोविड चल रहा है जो कोरोना का जो टाइम चला है उसमें कैसा किसने मदब परफॉर्में है सबने कैसे काम किया है यह सब चीज़े हैं मैं समझता हूं और आज की युवापीड़ी भी समझरी है कि केवल विकास ही हमारा सर्वोपरी एक उद्देश्या होना चाहिए हमें जात पात मजब या वेज भूसा या बोली भासा में नहीं बटना चाहिए और हम सब जब ए एक उद्देश्या एक मक्षद को लेकर आगे बढ़ेंगे कि केवल और केवल विकास ही हम सब के लिए सर्वोपरी है और इसी को मद्दे नजर रखते वे सब अपना पंदार करेंगे हम 19 राइपूर विधानसभास चेत्र के सकी बूत पर इस वक्त मौद है आए देखते है आगे कि लोगों में यहां पर कितना उच्छा है वे कितने सतर्ख हैं अपने मता अधिकार को लेकर करा है मैं इस ये सखी डूद बनाये गया है तो इस कदम कुं चताय लिंगे चुनावाइबाए बहुत सुन्दर कदम है बधह अच्छा लग रह है देश का विकास होना कर्सक्राइब इस बाला क्या मुद्देखा मुद्दें जिनको लेकर चुधा शुका क duties रखन स्वास तैब और रूजगहर ए ऊठिख पर र्क शोक्ष्ण है महिला फूपर बात है करें तुर के पालन मैं उत्राखंड वासियों मैं बहुत खुस हुं कि में भोट देने जा रहे हैं जा रही है सर शिक्षाय है और भरष्टाचार कम जोना चाहिए शबसे पहले देश बचाना है उसके भाट को महां तो इस चलता ही रहता है यह तो जो भी सरकाराइगी महां तो बढ़नी लेडिस कुलिस हमारी बहुत बढ़िया काम करेगी और विकास का काम करेगी, भर्षाचार को खतम करेगी, वही मुद्धे हमारे मेना है, शिठ्खा निपी चेंजोनी है लेडिस कुलिस हमारी बहुत बढ़िया काम करेगी, जैंट सेर लोग बहुत बढ़िया करेगी, पुरा जो हमारा गोवीड प्रोटो कॉल है वो पुरा फॉलो किया जा रहा है सर हमारे साथ में जोर्णल पुलिस अधिकारी शरचन्द गुसाईं जी हमारे साथ में इस वक्त मौजूद हैं आईए उन से जानते हैं किस तरह से मद्दान यहां पर किस विवस्था के साथ में चल रहा है सर अचाल का दिन आपी बड़ा दिन वह किस में तैयारी पुलिस प्रशासन लेकिंगे हैं किस तरह से लाइन लगानी है और किस तरह से COVID के नियमों का पालन करवाना है लोगों से, उसके लावा फिर सेक्टर बने हैं, वो सेक्टर में पूरे लगातार जो टीम बनी है, सेक्टर पुरिस अधिकारी और सेक्टर में भूम रही है और उसके बाद एक जोनल अधिकारी और जोनल पुलिस ऑफिसर की एक टीम बनी है, वो भी लगाता राउन में रहती है और सुरक्षा ब्यासता का लगाता ध्यान दिया जा रहा है और यदि कोई भी दिक्कत आती है तो फिर हम लोग तुरंद उसके लिए राकरन करते हैं कोँवीट हमेशा से एक चुनोती है और चुनोती अब आगे आने वाले टाइम तनक की चुनोती रहेगी और हम लोग इसका पूरा ध्यान रख रहे हैं हम लोग आपस में और पर प्लिकों भी इस तो ऑवेड कर रहे है कि इसका पूरा ध्यान रहाएं अई हर्ट सम्भवव सबाट शेत्र और राइपूर विधान सबाट शेत्र तमाम तरह की जगों के हमने बाटतें करीं अब आपको ले चलते हैं रिशिके यहां पर हमारी सही होगी वहां किस तरह का हाल है किस तरह का मिजाज है यह हमें बताएंगी तो दर्शको धर्मनगरी हरी द्वार के बाद दूरदशन उत्तराखन की टीम अब आप पहुंची है योगनगरी रिशिकेस विधान सबाट शेत्र में यहां पर भी लोगों की लंबी-लंबी कतार हैं जो कह रही है कि हम भी जागरुख है पुरुषों की लाइन भी है उसके साथ ही महिलाओं की लाइन है जो कह रही है कि नहीं हम पीछे क्यों रहे हैं हम भी अपने वोट का प्रियोग करेंगे और अपने प्रत्याशी को विज आते हैं वहां पर कुछ फैक्टरी का विकास हो ताकि जो युवाएं हमारे उनको रोजगार मिले कुछ ऐसा हो जिससे क्योंकि पार्टी हर पांसावाद आएगी बदलेगी कुछ होगी पर विकास के नाम पर कुछ हो नहीं रहा है कॉलेज खुल गए है पर जॉब्स के अवल लोग करें अवश्य करें हर किसी कैंडिडेट से यह मिली वू है और थोड़ा से महंगाई और भी रूजगारी पर दो दर्शकों रिशिकेश विधानसवाद शेत्री की जनता तो जागरूख है यहां के मतदाताओं का कहना है कि शेत्री के विकास के लिए हमारा एक-एक व सब्सक्राइब शेत्री के विधानसवाद सीट के मतदान बूत पर क्या मुद्द लेकर के आए गया है जो भी जीते वाद विकास करें जो भी चुन के आये वह अपने विकास का वह तक है जैसे बिजली पानी स्वास्त सुविधा हो बोड़ देने हम तो यह है कि रोजगार बैरें है अर्थ भी बहुत कुछ है हमारे हमारे मतला हुआने जो सढ़ख़ों में कापि इसमें हमारे लाईक्राइब ने सड़कों का प्राबल्मुह को जब जो पा मदके और अपना मतका चाहितना है वोट डालके बड़िया लग रहा है और काफी लोग आ रहे हैं युवा भी आ रहे हैं बुजर्ग भी आ रहे हैं सब भी आ रहे हैं मद्दान करने इतने भी युवा पिड़ी है सब महसुस कर रहे हैं और बहुशन में भी करेंगे और जितने भी हमारी युवा हैं उनको कहता अब हम आपको लिये चलते हैं बेचल रानिपूर में जहां पर हमारी स्रयोगी आपको बताएंगी कि वहां पर क्या इस्तती है लोक्तंत्र के इस महापर्व में लोग बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रहे हैं अभी हम मौझूद हैं और यहां पर जो यह लंबी कटार दिखाए दे रही है आपको यह बता रहे हैं कि हम भी एक जागरूक नागरिक हैं हम भी अपने वोट का इस सही इस्तेमाल कर सकते हैं हम भी कि हमारे साथ कुछ लोग मौझूद हैं उनसे भी बात करते हैं और जानते हैं कि क्या कुछ उनके मुद्द हैं क्या कुछ मुद्दों पर आज वो बात करेंगे और अपने जो प्रत्याशी हैं उनको वोट देंगे हमारी समस्षा वह हमारारा नाली नहीं बना सड़क नहीं हम बोट कर रहे हैं देश के लिए अपने दूर्नति के लिए देखिए बेरुजगारी है महंगाई है भरस्टाचार है अब बच्छों के पढ़ाई बरबाद है और इसकुल के फिर से इतनी ज्यादा है कि गरीब आद में उसको भरपाई नहीं कर पा रहा है और विकास कुछ कैसी नहीं है यहाँ पर यूवाक premier नहीं कौक जानते हैं कि कितना कूषब कुछ रोजगार के अलावाव भी क्या कुछ मुद्व है है या फिर रोजगा सबसे में मुद्वावने वाला है रोजगार तो यहीं काफी पढ़ले लिख कर रहे हैं तो यह चीज देखनी चाहिए सरकार को तो अभी हमने कुछ मतदाताओं से बात की किसी के अंदर नाराजगी है तो कुछ कहते हैं कि नहीं हमारे शेत्र में काफी विकास हुआ है तो कुछ चाहते हैं कि कुछ जो कुछ कमिया रह गई है वो भी पूरी हो जाए फिलाल अभी मैं आपको लेकर चलती हूँ कैंट विधान सबाशेत्री की ओर और देखते हैं वहाँ पर क्या कुछ चल रहा है अभी कि राज़दानी देहरादून की देहरादून कैंट विधान सबाशेत्र के मद्दान इस्थल पर इस वक्त हम मौदूध हैं और आप देख सकते हैं भारी तारात में काफी उस्था है जंता में यह यहां पर आज जब आप घर से निकली थे, क्या सोच करके निकले हैं, किस तरह के मुद्धे हैं आपके मन में जो आप वोट यहां पर देने हैं, यही कि हमारी सब समस्याओं का समाधान होगा, और कोई अच्छा कोई पत्याशी चुनकर हम उसको वोट देंगे, अपने अधिक पत्रोजकर हमारत में रोजगार होगारं हम धो बेस्जे का मुद्द हाख भूर्ज उनो को त्षय आपको कमश्सब्तुं कर रहें हैं सबसे बड़ा मुद्दा जो है ओप लाहिं, भूसकानून रोजगार और थो बत्तेचार हмет को यहां पर बच्चों को भिए सिक्षा का जो एक समान, चीबी एस्ती वाला दुखलेबस है, वो चले ही, और जो प्लायन हो रहा है यहां से, पहाडों से, वो प्लायन रुके, जो आनों को जो विवार पड़े लिखें, उनका जो बिरुद्दारी है, उनको दूर के आजाए, साथ में जो महिलाओं के लिए, जो काम हो होना चाहिए, हमने लोगों से जनता से जाना कि उनकी राई क्या है, किस तरह की वो सरकार चुनना चाहते हैं, क्या उनके मुद्दे हैं, अब हम आपको लिए चलते हैं जो आला पूर, जहां पर हमारी सहयोगी, वहां का जाइजा ले रही हैं तुदर्शकों अब दूरदेश्चन उत्तरागंड की टीम आप अहुची है जो आला पूर शेत्र में और यहां पर भी मतिदाता अपने वोट की चोड़ पर अपने प्रत्याशी को विज़ाई वनाने के लिए लाइन में खड़े अपने बारी का इंतजार कर रहे हैं तो चलिए उनी से बात करते हैं और जानते हैं क्या कुछ ऐसी बाते हैं जिनको ध्यान में रखकर वो अपने प्रत्याशी को आज वोट देने जा रहे हैं सबसे पहले बेरोजगारी हमारी यहां पर क्या है बेरोजगारी बहुत जादा है जो भी ऐसे लोग है जो नोकरी पर लगे पर अभी तार एड़ो में ही रखा गया है और उनके फ्यूचर को धियान में रखते वे उनको परमनेंट सरकार को करना जी पहले से महगाई भी कम ह को जाते हैं हुआ। पूरा हो जा। यहीं हो पूरा है हर चीत देखने पड़ाते हैं सोच्ना से मजने पड़ता है जो हमारे एरिया का विकास करे उसी के लिए हम वोट करेंगे बुगते दो बहुत है मेंडम बेसे बेरोजगारी हो गई है और महाईए यह देखते बेड़ुट करेंगे आगे देश हित में जो भी स्गी होगा वो करेंगे जिस देश में आठ साल का बच्चा काम करता है उस देश में बेरुजगारी हो यह नहीं सकती लेकिन देश हित्में जो भी होगा उसको दिया जाएगा वोट अभी तक हम जिनवी विधान सवा शेत्रों में गए हैं मिल जूलकल एक रूप तो सामने आया है कि वोट सबसे पहले चाहे प्रत्याशी कितना भी सक्षम हो या ना हो लेकिन हमें वोट देना है काम करे या ना करे लेकिन हमें हमारा जो पहला करतव्य है वो निबाना है हमें वोट देना है जैसे कहा भी जा रहा है कि पहले मददान फिर जलपान तो चलिए आपको लेकर चलती हूं राजपूर विधान शवा शेत्री के ओर और देखते हैं वहां पर क्या कुछ खबर हैं राजपूर विधान सवा शेत्र जो है वो पॉश इलाके का यह चेत्र है यह पर हमाई साथ में कुछ लोग हमाई साथ में इस वक्त मौजूद हैं आईए उन से बातशीत करते हैं अपना मददान तो करना ही चाहिए सब कोई करना चाहिए है इसका बहुत है एक वोट ड्यू एली होती है मैं चाहिए कि जो हम यह मददान करें हमें एक तो डैपलिमेंट चाहिए और दूसरा नौकरी मेरा मतलब यही था कि इस बार वोट करना है चाहिए कोई जो भी प्रॉब्लम से हमें आगे बढ़ना है इससिति को ऐसा देके हैं कि पहले कि इस्तिती और अब के इस्तित्य में बड़ा फर्क है अब हमारे जितने भी मदाता है मदान करक्दर जो भी अदिकारी है सब भुद्री जीवी है वो खुद भला और बुरा सोते हैं में किसे बौर देना है और किसे नहीं देना है मद्दान में मन मना के आए हैं जैसा देश चल रहा है, प्रोग्रेस कर रहा है, उसको मजबूत करना है अच्छे मुद्दे आपको क्या लगते हैं इस बार के चुनाओं के जो इस्थानी है पहले तो पहला बुद्दा है कि बच्चे बेरोजगार हैं, बच्चों को वादे करते हैं और पड़े लिखे बच्चों को यह कहते हैं कि हम तीन हजार देंगे, कोई पार्डी कहते हैं, दो हजार देंगे, इससे क्या होता है, इससे तो बच्चों का मनोबन गिरता है ना बहुत अच्छा लग रहा है कि आज हमें अपे मत्दान के दिन हम सब का उकर रहे हैं मैं यह बोलूँगी कि अभी कोरोना काल चल रहा है तो सोचल डिस्टैंसिंग का पालन करिए और सैनिटाइजर मास्क का उपियोग करिए और अपना एक अच्छा नेता चुँए अब आपको हम लिये चलते हैं अपनी सहयोगी के पास हरिद्वार विधानसवाज शेत्र में देखते हैं वहाँ पर क्या इस्तती है तो दर्शको अभी हम मौझूद हैं धर्मनगरी हरिद्वार शेत्र में और यहाँ पर भी लोगों की लंबी-लंबी लाइन लगी है और लोग इंतजार कर रहे हैं अपनी बारी का कि कब हमारा नमर आए और हम भी अपना अमूल या वोट अपने प्रत्याशी को दें तो चलिए यहाँ की लोगों से बात करते हैं और जादते हैं उनके मन की क्या कुछ बाते हैं तो सर आप से जाना चाहेंगे आप अभी-अभी वोट डाल के बाहर आए हैं तो क्या उम्मीदे हैं अपने प्रत्याशी को लेकर जो जो से बहुत से जरूरते हैं जो अब तक जो विधाय करें उनको चार साल कंटीनु मोका मिला है और चार साल में कल में उनका पेंप्लेट पढ़ रहता हैं तो पेंप्लेट में गिनके नो काम दें उम्मी देश सबसे तो पाल्टी चाहिए कोई भी हो सबसे पहले उसमें हम अपना राश्टी तो देश हित की बात क्या है किसी पाल्टी में होनी चाहिए जो पाल्टी देश हित की बात करता राश्टी की बात करता उस पाल्टी को आमारे सपोर्ट रहेगा चाहिए कोई भी प और यह में आगे भी सरकार से उपरिक्षा करता हूं कि वह इसी तरह से देश का तेश का राज्य का और अस्तानिय जनता का और अस्तानिय सहर का क्या विकास करेगी इसी आश्वा से हम बोड़ देने के लिए पर आएं तो आप से जाना चाहेंगे माम क्या क्या आज दूर्दे होने वाले हैं आपके अच्छे उने चैये और जो हम जैसे जो पार्टी जो करना चाहती है वो करेड़े पर हमें के जो पोड़िस को देना है जो अच्छा काम करेंगे हम उससी को देए मेहंगाई थोड़ा सा ज़ादा है और कुछ नहीं कह सकते हैं यह सरकार ने ऐसे सड़के तो बहुत अच्छी बनाई है और जो इतनी क्या नम सुल्विदा करी है यात्रियों के लिए वो बहुत अच्छा करा रहा है सो पहले तो बात यह है कि इस उत्राखंड राज्य में जो है बेरोजगारी दर कम की जाए नौकरिया निकाली जाए सरकारी नौकरी महंगाई तो तनी बहुत ज्यादा हो गए यह तनी महंगाई हो गए कि बेरोजगार वाले तो बहुत परहसान है और छोटे-छोटे करमचारी कहां से भरपाई करें करमच प्रे लोटे तो दर्शे को उत्तरा तो दर्शे को उमीद करते हैं आज का ये कारेक्रम आपको पसंद आया होगा दूर्दशन उत्तराखन की पूरी टीम को दीजिये इजाज़त नमस्कार